नमस्तार दोस्तों स्वागताब सभीका आपके अपने यूटूब चेनल सरकारी भारत में तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम डिसकस करने वाले हैं चेनल साइन्स के 50 प्लस कोश्चन्स के बारे में 50 प्लस कोश्चन्स इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं जो के आपक जोग्राफी और GK के सुपर बन थाउजन कोशन की सीरीज GS की क्लास, GK की ट्रिक की क्लास ये सभी क्लासे इस चैनल पर डेली चलती हैं और इनकी PDF, इन सभी क्लासे की PDF हमारे WhatsApp ग्रूप में प्रोवाइड करवा दी जाती है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है आपको बता तो जो इस्टुडेंट DRU की तयारी कर रहे हैं, DRU MTS की तयारी कर रहे हैं, DRU MTS का फर्म बरा है DRU MTS में बरती होना चाते हैं एक सीरियस कैंडिडेट्स हैं, उनके लिए मैत और रिजनिंग की इसका कोई भी आपको चार्ज नहीं देना होगा कोई भी चार्ज नहीं देना होगा तो अनकेडमी पर जाइए जो अनकेडमी का लिंक है वहाँ से जाके आप मुझे फॉलो पर लीजे वहाँ पर क्योंकि वहाँ पर 1000 कोशन की इस्टुडेंट्स की लिमिट लगी हुई है उसके बाद आप जोइन नहीं हो पाएं जल्द से जल्द जाके वहाँ पर मुझे को फॉलो कर लीजे बाद में आप जोइन नहीं हो पाएंगे फिर ये कोर्स बाद में प्लस कोर्स में बदल जाएगा ओके तो इस वहाँ से बोला हूँ कि अभी फ्री कोर्स है विल्कुल आपके लिए फ्री आने वाला है तो आप जोइन हो जाएए ये जो कोर्स है इसमें मैथ और इजिनिंग करवाया जाएगा आपको और तीर महीने में कम्प्रीट मैथ और इजिनिंग कैसे हो सकता है उसके लिए ये क्लासस आने वाली है ओके और जो न्यू इस्टुडेंट है वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा विडियो अच्छा लगए तो उड़ी को लाइक कीजेगा और सेर कीजेगा चलिए तो स्टार्ट करते हैं समय नगवाते हुए ओके चलिए तो फर्स्ट कोशन आपकी स्कीन पर है AIIMS किसका संचिप्त रुप है देखे All India Institute of Medical Sciences ये कहां पर है सबसे पहली बात तो ये न्यू देली में है कहां पर नई दिल्ली में है जो All India Institute of Medical Sciences यानि कि जो AIMS है वो कहां पर है नई दिल्ली के अंदर है तो ये पूस्ता है और AIMS की फुल फर्म कभी कभी नेक्स्ट कोशन है जब रक्त में Oxygen की संधरता में कमी आती है तो स्वांस नली की गति देखे जब Oxygen O2 कम हो जाता है तो जो एक तरीके से संधरता होती है विस्कोसिटी होती है वो क्या हो जाती है भढ़ जाती है ठीक है तो स्वांस नली में जो गति होती है वो क्या हो जाती है भढ़ जाती है रक्त की नेक्स्ट क्वेशन है रेडियो के आविस्कारक जी मारकोनी कहां के रहने वाले थे देखें रेडियो का आविस्कार क्या था जी मारकोनी ने ये इटली के रहने वाले थे कहां के इटली के रहने वाले थे नेक्स्ट क्वेशन है माइक्रो वाइलोजी संब्दित है जो microbiology होती है ये अतिसुच में जीवों की अध्यान से संबन्दित होती है study of small small जो कीट्स होते हैं उनसे संबन्दित होती है next question है सराव का अतिदिक सेवन करने से मानव सरीर मानव के किस अंग की छती होती है देखे जो अतिदिक सराव पीता है ऐसे व्यक्ति में vitamin C की कमी हो जाती है first point तो ये है किसकी vitamin C की कमी हो जाती है और ऐसे व्यक्ति को इसकरवी रोग होने के बहुत chances बन जाते हैं और जो अतिदिक सेवन से किसंग की छती होने लगती है तो यक्रत याने की जो लीवर है वो लीवर घराव होने लगता होगा बहुत सारे आपने देखा होगा जो तारू बगएरा सराव बगएरा पीते हैं हलांके नहीं पीना चाहिए ये सियत के लिए हनका रखोता है फिर भी जो लोग पीते हैं उनके लीवर घराव होने के चंसेस बहुत ज़्यादा भड़ जाते हैं गुले हुए सफेद कपड़ों में नील लगाने से अधिक सफेद वा चमकीले हो जाते हैं इसका करण क्या है तो प्रकास के प्रकीडन के करण स्कैटरिंग ओफ लाइट के करण स्कैटरिंग ओफ लाइट के करण ऐसा होता है नेक्स्ट क्वेशन है कोसिका की खोज किस बग्यानिक ने की थी तो रोबर्ट होग ने किसने रोबर्ट होग ने कोसिका की खोज की थी किसकी खोज की थी कोसिका की सेल्स जो सेल्स होती है cells की कोज किस ने किती रोबर्ट होग ने किती अब देखें जो cells होता है cells के अंदर क्या होता है cells के अंदर एक तरीके से आपका क्या होता है cells के अंदर glucose होता है क्या होता है आपने सुना होगा जो रक्त होता है रक्त के अंदर होता है ये सारा का सारा सिस्टम चलिए कि सीधन हम समझाई देंगे आपको क्लियर कोशिका के बारे में ओके तो आभी इतना ही पढ़ लीजिए आप नेक्स्ट वर्शन है यह दो चुम्मे के द्रोगों के बीच सकती और दूरी दोगों नहीं हो जाएं तो उनके बीच लगने वाला क्या हो जाएगा चार होना हो जाएगा नेक्स्ट है भारत के प्रत्म अंत्रिरे चियातरी राके सर्मा तीन अप्रल 1984 को किस अंत्रिच्ञ में गय ते तो यह सो इजिच टी इलेवन गय ते किसमे सो यूज टी एलेवण में गय थे यह राकिस सर्माई Next Question है कंदरिय तोसक जोन संस्तान C.A.Z.R.I. कहा इस्तेत है कंदरिय सुस्क जोन अनुसंदान कहां पर है, जोदपूर में है जोदपूर कहां पर है, आपका राजिस्तान में है कहां पर है, राजस्तानवे है जोदपॉर जीवों के कलोन हम सकल तैयार करने बग्यानिक पददती का नाम क्या है तो इसे बोलते है कलोनिंग एक ही सकल के जैसे बग्ति बन जाते हैं तो उसे कलोनिंग बोलते है जैब ऑक्सीगन के फलसरूप उने वाली उर्जा का संजय कहा होता है तो ये ATP के अड़ूओं में होता है कहां पर होता है ATP की फल्फरम क्या होती है ये फूच लिया आता है आपको ATP की फल्फरम होती है एडिनोसीन ट्राइफ होस्पेट एडिनोसीन ट्राइफ होस्पेट होती है और ये special type of energy का बंडार होता है और ये कहां पर होता है माइट्रो कॉंडिया में होता है कहां पर माइट्रो कॉंडिया में इसे जो माइट्रो कॉंडिया होता है इसे power of house उर्जा का ग्रेवी कहा जाता है उर्जा का घर next question है प्रकास के दुर्भीकण polarization प्रवाब का पता लगाने के लिए भारती वैग्यानिक का नाम बताईए तो S चंद सेकर वैकेंट रमन जो CV रमन है चंद सेकर वैकेंट रमन है CV रमन है इन्होंने प्रकास के दुर्भीकण प्रवाब की पता लगाया था किसी भी पिंड का किसी भी बस्तू का अगर जो इनर्सिया होता है जो जड़त तो होता है यह सिर्फ और सिर्फ मास पर डिपेंड करता है इस पर द्रब्यमान पर डिपेंड करता है नेक्स्ट वॉशन है वैलाडोना नमा कोस्ती एट्रोपा वैलाडोना नमा कोस्ती प्राप्त होती है तो जड़ और तथा पत्तियों से वैलाडोना नमा कोस्ती प्राप्त होती है थाइमिन कौन सा बिटाइमिन है तो देखे बिटाइमिन B मन होता है थाइमिन थोड़ा सा आपको बता देता हूँ बिटाइमिन A, B, C, D, E, K बिटाइमिन A को रेटीनॉल बोलते हैं क्या बोलते हैं रेटीनॉल बोलते हैं बिटाइमिन A को vitamin B को क्या बोलते हैं thiamine बोलते हैं special जो vitamin B1 बोल सकते हैं vitamin C को ascorbic acid बोलते हैं vitamin D को tachofarol बोलते हैं क्या बोलते हैं tachofarol sorry kelsyferol बोलते है vitamin D को क्या बोलते है kelsyferol vitamin E को tachofarol बोलते हैं vitamin K को philokinon बोलते हैं क्या बोलते हैं philokinon बिटाइमिन A को, रेटिनॉल, बिटाइमिन B को, थाइमिन, बिटाइमिन C को, एसकॉर्बेक असेट, बिटाइमिन D को, केलसी फेरोल, बिटाइमिन E को, टेको फेरोल, बिटाइमिन K को, फिलोकिलन और जो vitamins B6 होता है इसको बोलते है Pyridoxin क्या बोलते है Pyridoxin बोलते है और vitamin जो B12 होता है इसे बोलते है Sino-Covalmen क्या बोलते है Sino-Covalmen ठीक है जो vitamin 12 होता है उसे Sino-Covalmen बोलते है एक question पूछा जाता है vitamin B से कौन सा रोग होता है तो लकवे की विमारी होती है कौन सा लगवे की बीमारी विटाइमिन B7 के करण होती है विटाइमिन B12 में क्या पाया आता तो कोबल्ड पाया आता ये कोशन पूछे आ सकते हैं नेक्स्ट है कंजक्टी वाइटिस सरीर के किसंकारोग होता है तो ये आख का होता है देखें दो रोग और होते हैं एक रोग होता है ट्रेकोमा और एक रोग होता है ग्लुकोमा ओके ट्रेकोमा और एक होता है ग्लुकोमा तो ट्रेकोमा और ग्लुकोमा ये दोनों रोग भी कहां के होते हैं आख के ही होते हैं नेक्स्ट क्वेशन है प्यास का केंदर कहा होता है जो प्यास लगती है इस प्यास का केंदर होता है हैपोथेलामस क्रिंती में कहां पर हैपोथेलामस क्रिंती में नेक्स्ट क्च्ची चीनी को रंग विहीन करने हेतू जिस चार्कॉल कप्रियों किया जाता है वो क्या होता है एनिमल चार्कॉल होता है जो कच्ची चीनी होती है यह थोड़ा सा ब्लेक ब्लेक कलर में होती है और ब्लेक और पीले कलर में होती है लेकिन इसके अंदर मिला दिय जाता है एनेमल चारखोल में लाया जाता है जिससे इसकों रंग भीहीं कर दिया जाता है एन्ग्निसमन यंत्रों में भरा सोडियम बा нужно किस किसे के करिया करी करीं लाए अकसाड में बदल जाता है तो गंध के अम्र second साथ ओके चलिए तो next question next question है किस को सिकांग को को सिका का पावराउस कहा जाता है थोड़ी देर पहले ही बताया था मैंने मैट्रो कॉंडिया को next question है homo sapiens किस जीव का बैग्यानिक नाम है तो मनश्यों को बोलते है homo sapiens okay next question है hydroponics किसे केते हैं तो पौदों के मरदा वहीन संबर्दन जलिय माध्या मैं पौदों के ओणे को क्या बोलते है hydroponicsबोला जाता है next question है रीकेट mejorar की कमी के करण होता है तो देगे ब्यामिन ड़ी की कमी के करण क्या होता है कि next question है जोती थिलक्स क्मात्रक क्या होता है तो जोती खनेज होता है तो magnesium का magnesium का जो खनेज होता है वो क्या होता है कारणे light होता है चलिए तो next rocket की उड़ने के सिदंद बहुती कि सरचन पर निर्वार करता है तो रेक यह संभीक सरचन प्रणोद और न्यूटन के गतिके तीसरे नियम तीनों पर निर्वार करता है नेक्स्ट अपना ग्राओं की गत्ती से जमन्द कैपलार एरियल वेक के नियत रहने का नियम बहुती की कि किस रासी के सरच्छन पर निर्वार करता है तो कौण ये सम्विक सरच्छन पर निर्वार करता है नेक्स्ट क्वेशन है कौन सा योगिक ऑफ ग्रीन मिथाइल साइलिसलेट नेक्स्ट कोशन है सिनेवार किसका प्रमो का एसको होता है तो जो पारा होता है पारे का प्रमो का एसको होता है सिनेवार कीमो थेरापी क्या होती है तो रासाइनिक पदार्तों के उपयों से रोक की चिकिस्सा में किया जाता है कीमो थेरापी य सिर्का किसका वाड़िक नाम है तो acetic acid होता है उसका राधानिक नाम क्या होता है worket की गती पर किसरस्चन का तरत लागू होता है तो इक होता है प्रणोध यह 3 होते हैं नेग्स्ट अपना अपमार्चक मिलाने से पानी के प्रष्टतनाप पर क्या प्रभब पड़ता है तो जब अपमार्चक मिलाया आ जाता है तो उसका पानी का प्रष्टतनाप गढ़ जाता है next question है कितने electron मिलकर एक micro ampere विद्धुदारा बनाते हैं तो 6.25 x 102 की power 12 next question है प्राकरतिक रवर किसका वहलग है तो isoprene का वहलग होता है जो प्राकरतिक रवर होता है किसका वहलग होता है isoprene का next question है बार किसका मात्रक है तो बाई वंडली दाव का मात्र को होता है पार गेलेना किसका आइस का है तो गेलेना सीसा का आइस को होता है किसका सीसे का सीसे का आइस को होता है लेड का आइस को होता है गेलेना ओके तो दोस्तो हमने इस वीडियो के अंदर कितने questions के बारे में discussion किया मात्र और मात्र 13 मिनट के वीडियो में 30 मिनट के वीडियो में हमने कम से कम 50 प्लस questions को discuss कर लिया अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को सबसे पहले like कीजेगा और अपने दोस्तों के साथ share कीजेगा और चैनल पर नई हैं तो चैनल को सबस्क्राइब कर देजगा फिर से मैं आपको बताऊंगा math origin के लिए आपके लिए classes start हो गई हैं और यह जो classes हैं यह आपके लिए unacademy पर start होई हैं तो unacademy का मेरा link दे रखा है description में हैं वहां से जाके आप मुझे follow कर लेजिए बाद में आप follow नहीं कर पाओगे या फिर वहां पर जाके आप सुभम दिच्छित SHUBHM DIXIT SHUBHM DIXIT सुभम दिच्छित वहां पर search कीजिए तो वहां पर मेरे 80 के करीब follow हो रहे हैं तो वहां पर जाकर follow कर लेजिए तो उम्मीद है आपको सब कोछ अच्छा लगा होगा मिलते हैं इस ट्री की class में thank you thank you for watching अस वीडियो चेह हिंचे भारत